हेलो हेलो भाई, क्या हाल चाल? बढ़िया। जस्ट वेट फॉर सेकेंड, एक बार वॉइस चेक करते हैं, वॉइस प्रॉपर है कि नहीं है, then शुरुआत करते हैं अपने क्लास की, ठीक है। तो कैसे आप लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। तो आपकी जो ये क्लास है ये आपका आरआरबी आपका टेक्नीशियन ग्रेड वन आपका जो है सिग्नल 2024, ये इसके लिए क्लास है आपका, ठीक है। तो आज आपकी क्लास है ओरिएंटेशन की। तो ओरिएंटेशन बेसिकली ये होता है कि भाई आपको जो ये ऐप है आप पहली बार यूज कर रहे होंगे, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो पहले भी यूज कर चुके हैं और बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो मुझे पहली बार देख रहे होंगे, ठीक है। एक और बात है, ये क्लास आपकी यूट्यूब पे भी अपलोड होने वाली है, तो यूट्यूब वाले जो विद्यार्थी मुझे देखने वाले हैं आप सभी का भी स्वागत है, और जो ऐप पे हैं आपका भी स्वागत है, ठीक है। तो आज हम थोड़ा सा एक माहौल बनाएंगे कि आप भी थोड़ा रिलैक्स होइए, हम भी थोड़ा रिलैक्स होंगे, और आपस में हम लोग देखेंगे भाई कि ऐप में कैसे आपको यूज करना है, आपका जो सिलेबस है वो कैसे खत्म होने वाला है, सब कुछ बात करेंगे डिटेल में हम लोग, ठीक है। एकदम निश्चिंत होके, टेंशन फ्री होके आपको क्लास को देखना है, आपके हर एक डाउट क्लियर होंगे। उसके बाद कोई डाउट आपके रहते हैं तो आप मुझे कमेंट करिए, आपका मोस्ट welcome है। और कोई भी दिक्कत है feel free to ask. And demo जो आपकी है, लेक्चर जो आपके स्टार्ट होंगे तो उनके डेमो भी मैं यूट्यूब पे अपलोड करूंगा, ताकि आप लोग आराम से देखकर समझ के परख कर ही ज्वाइन करिए। ऐसा बिल्कुल नहीं कि आपने ऐसे ही ज्वाइन कर लिया, ठीक है। And again welcome to all of you to QTech platform. ये हमारी जो फैमिली है, आप सभी का बहुत स्वागत है। और जो आपने ये प्यार दिखाया है, जो आपने ये सपोर्ट दिखाया है, और जो आपने भरोसा दिखाया है कि जो आपकी यात्रा है, जर्नी जो आपकी है RRB टेक्नीशियन ग्रेड बनने की, उसमें मैं आपकी थोड़ी बहुत हेल्प कर सकूं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास। तो जस्ट वेट फॉर सेकंड, एक बार मैं वॉइस चेक कर लेता हूँ, वॉइस प्रॉपर है कि नहीं है। और अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है, मैंने फिर से बोला है कि अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है, मैं आपके साथ बना हूं, एकदम निश्चिंत होके आप बिना किसी दिक्कत के आप मुझसे अपने डाउट्स या कोई भी समस्या आपको आती है आप बिंदास शेयर कर सकते हैं, ठीक है। मेरे पास कल से, यानी कि आपका ये फॉर्म कल से स्टार्ट हुआ है और आपका ये फॉर्म नेक्स्ट मंथ तक जाएगा, तो अभी अपने पास 28 दिन है, यानी कि आज आपका 11 मार्च है और 11 मार्च को आप मुझे देख पा रहे हैं। कोई लोग मुझे 20 को देखेंगे, कोई मुझे 25 देखेंगे, कोई मुझे आगे भी देखेंगे, क्योंकि भाई क्या होता है कि ये ऑनलाइन दुनिया है, तो वर्चुअल दुनिया में क्या होता है कि हम जो वीडियोज हैं वो आपके सपोर्ट से मिलती हैं उनको, ठीक है। तो 11 मार्च है अभी, तो मेरे पास जो दो तीन क्वेरी आई है पहले हम उनकी बात करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। देवजीत भाई, आपका ये जो डाउट है ना एसएससी का क्या होगा वो हम आगे बात करेंगे बाद में, ठीक है। आप नंबर मुझसे पूछ लेना। बाकी यहाँ पे कोई डाउट रहेगा, हर एक क्लास में आपका अलग अलग है। एएलपी में आपको एएलपी डाउट पूछने हैं, आपको जेई में जेई डाउट पूछने हैं, और आपको टेक्नीशियन ग्रेड वन में आपको इसके डाउट पूछने हैं, ठीक है। तो इससे एक माहौल बना रहेगा, आपको भी मजा आएगा, मुझे मजा आएगा, क्योंकि आपने पैसे पे किए हैं, अगर थोड़ा बहुत अमाउंट आपने जो पे किया है तो पढ़ने के लिए पे किया है, कंटेंट के लिए पे किया आपने। बाकी जो डाउट्स रहते हैं ये आप मुझसे Whatsapp नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे पूछ लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
सतीश भाई ऐसा कोई कंपल्सन नहीं है, अगर आपने आरआरबी जेई पढ़ा हुआ है तो टेक्निकल आपका ऑलमोस्ट फिर ठीक है, डन है, तो टेक्निकल आपको दिक्कत ज्यादा देगा नहीं, ठीक है। बाकी जो मैथ हो गया, ये सब हो गया, मैं सब बताने वाला हूं आपको, ठीक है, अच्छे से बताने वाला हूं। तो अभी आप लोग आराम से एकदम प्यार से पहले क्लास देख लीजिए, उसके बाद जो आपके डाउट रहेंगे आप मुझसे कमेंट करके लास्ट में पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो ताकि इससे क्या रहेगा ना कि जो भी ऑफलाइन देखने वाले हैं, जो यूट्यूब पे देखने वाले हैं, तो उनको भी थोड़ा सा एक प्रॉपर तरीके से चीजें मिल जाएंगी। और आप लोग है ही हैं, जैसे आपको लगता है कि हाँ अभी लास्ट में मेरे डाउट्स लेने हैं तो आप आधे घंटे बाद आ जाइएगा, मैं आपके डाउट बता दूंगा। बाकी नंबर तो है ही अपने पास, कोई दिक्कत की बात नहीं है, गॉट it. बाकी अगर आप टेक्निकल पढ़ा है तो मैं बताऊंगा आपको कैसे करना है, ठीक है, नो वरी। आइए बात करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि भाई आपके जो डाउट्स हैं, मेरे पास कल से कम से कम नहीं तो मेरे पास 500 फोन आ चुके हैं, मैसेज आ चुके हैं, पूरा फोन भरा हुआ है उससे। किसके लिए? एलिजिबिलिटी के लिए। मैंने आपसे पहले भी कहा है, एलिजिबिलिटी जो होती है, जो लिखा गया है नोटिफिकेशन में, मैंने उसके हिसाब से आपको बता दिया है। लेकिन फिर भी अगर आपको डाउट रहता है, कोई दिक्कत रहती है, तो ये नंबर दिया हुआ है आरआरबी वालों ने स्पेशली, इस नंबर को आप नोट कर लीजिए, ठीक है। मैंने ये स्पेशली आपको नंबर दिया हुआ है कि आप इस नंबर, ये मैंने नहीं दिया है, आरआरबी ने दिया है, इसको आप नोट कर लीजिए। और इसको नोट करके आप इसको जितना हो सके आप भाई इसमें पूछिए, आप जो भी आपके डाउट्स हैं कि भाई आपका बीसीए अलाउ है कि नहीं अलाउ है, मैकेनिकल अलाउ है कि नहीं अलाउ है, आपका सिविल अलाउ है कि नहीं अलाउ है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स अलाउ है कि नहीं अलाउ है, तो आप यहां पूछिए, आप कोई आपको दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये जो बोलेंगे वही होगा, मेरे बोलने से कुछ नहीं होगा। और आप खुद सोचोगे यार मैं तो चाहूंगा सभी एलिजिबल हो जाएं, जब सभी एलिजिबल होंगे तो ज्यादा लोग फॉर्म भरेंगे, ज्यादा लोग फॉर्म भरेंगे तो ज्यादा चीजें होंगी। आपको समझ पा रहे हैं ना उस चीज को? हेमा जी आप टेक्नीशियन कोड में ही हो, आप टेक्नीशियन कोर्स में ही हो, आपने जीडीसी लिया था, तो आप लोग के लिए मैंने ये हेल्प कर दी है कि आप लोग को इसका भी एक्सेस दिला दिया है मैंने, क्योंकि मैं जानता हूं कहीं ना कहीं स्टूडेंट लाइफ में या जैसे भी होता है आपका पैसे की थोड़ी दिक्कत होती है, तो मैं अपनी तरफ से पूरा ट्राई करता हूं कि आपको मैं हर एक तरीके से जितना हो सके मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूं। मैंने इसलिए कॉम्बो बना दिया, मैंने इसलिए आपको क्या किया भाई आपका अलग बना दिया और कॉम्बो बना दिया मैंने हर एक तरीके से आपका, ठीक है। हाँ तो कोई दिक्कत नहीं, भर देना कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। और ये जो क्लास है आपकी ऐप पे चल रही है, तो हो सकता है यूट्यूब पे आपको थोड़ा सा इसका जो मे बी आपको लग रहा होगा कि हल्का सा जो क्वालिटी है थोड़ी डाउन लग रही होगी, लेकिन ऐप पे आपको बहुत अच्छे से दिखेगा, बहुत प्रॉपर दिखेगा आपको, ठीक है। लैपटॉप पे भी अच्छे से दिखेगा आपको, ठीक है। अच्छा, जो भी डाउट्स हैं दोस्त मेरे यार, सभी लोग से माफी चाहता हूं मैं, मैं आपको जो भी डाउट्स आपके मैं ले लूंगा बाद में, ठीक है। थोड़ा सा मैं आगे इसको कार्यक्रम बढ़ा दूं तो देखिए, अगर आपको एलिजिबिलिटी का इशू है तो ये नंबर आप नोट कर लीजिए, और आपका ये मेल आईडी है इसको भी आप नोट कर लीजिए, ये आपको दिख रहा होगा, ये आरआरबी का है, आप यहाँ पूछिए।
दूसरा सबसे बड़ा डाउट आ रहा था फीस को लेके, तो मैंने पहले टू फोर डबल नाइन किया था फीस, किसका, RRB Technician Grade 1 का। फिर मैंने इसको रिड्यूस कर दिया वन ट्रिपल नाइन पे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो बीएससी वाले हैं, जो भाई जेई, एएलपी और तैयारी कर रहे हैं तो उनका कॉम्बो अवेलेबल है। और मैंने ये भी कर दिया कि भाई अगर आपने कोई कोर्स लिया हुआ है और आपको लेना है तो मैंने जो डिफरेंस अमाउंट है कि भाई क्या होता है कि अगर आप कभी बैच लेते हैं तो अगर आपने एक बैच ले लिया तो दूसरा आपको फिर से लेना पड़ेगा। लेकिन मैंने आप लोग के लिए कर दिया कि भाई चलो यार आप लोग भाई हो गया, मैं आपको जो डिफरेंस अमाउंट आप मुझे पे कर दीजिए, मैं आपको करा दूंगा। कुछ लोगों को क्या है कि अगर देखिए एक सिंपल लॉजिक ये है कि अगर आपको ये लगता है किसी उससे कंपेयर कर रहे हैं, तुलना कर रहे हैं कि सर वहां पे तो इतना मिल रहा है, यहाँ पे इतना दे रहे हैं आप, ये तो गलत है। तो देखिए मैं सिंपल बता रहा हूं कि यहाँ पे मैंने आपसे पहले बोला है कि सिलेक्शन के लिए मैं यहाँ पे पढ़ाने वाला हूं आपको। मैं बिल्कुल भी ये नहीं सोचता कि आपको कि हाँ आप बैच ले लो यार, मैं चार सौ बैच कर दूंगा, तीन सौ का बैच कर दूंगा, समझ रहे हैं, पूरे भर के बच्चे ले लेंगे, लेकिन उसका कोई सेंस बनेगा बताइए, खुद सोचिए। अगर आपने तीन चार सौ बैच ले लिया आप भी रिलैक्स रहोगे, क्योंकि सर कि मान लो अगर मैंने आपको डाउट के रिस्पॉन्स नहीं किए या मैंने क्लास नहीं ली तो आपको क्या लगेगा, अरे चलो तीन सौ रुपए थे यार कोई बात नहीं, जान दो। बात तीन सौ की नहीं है, बात है समय की, क्योंकि ये इतना बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आपके पास अवेलेबल है ना कि एक सिंगल स्टेज एग्जाम आपका है, सिंगल स्टेज, यानी कि आपको कोई स्टेज वन नहीं, कोई स्टेज टू नहीं, आपने एक सिंगल स्टेज एग्जाम दिया और आपका सीधा सिलेक्शन है, डायरेक्ट आपका डीवी मेडिकल है आपका। मैं तो चाहूंगा तो मैं चार सौ में, सच में बता रहा हूं मैं आपको, मैं तीन सौ चार सौ में कर दूंगा तो मेरे लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि मैं आपको बोल दूंगा कि यार तीन सौ बैच था, क्या यार आप परेशान हो, जान छोड़ो, तो आप कहोगे यार बात सही है, तीन सौ में क्या जान लेंगे सर क्या। बात तीन चार सौ की नहीं है, बात है यार देखो अगर आप जमीन में दिक्कत है आपको है, मैंने किया है, अगर आपका बीपीएल कार्ड है आप मुझे भेजिए, अगर आप सच में दिक्कत है आपको बिलो पॉवर्टी लेवल जो आपका बनता है आप मुझे भेजिए। ये मजबूरी है, क्योंकि क्या होता है कि इस दुनिया में आप जानते हैं, आप समझ रहे होंगे कि बहुत लोग चीजें गड़बड़ कर देते हैं और ऐसा मेरे साथ हुआ है कई बार, तो इसलिए मैं थोड़ा सा मुझे ये करना पड़ रहा है। बाकी ये मांगना मुझे अच्छा लगता नहीं है क्योंकि किसी की लाइफ को लेके या उसको लेके, लेकिन तब भी मजबूरी बन गई है। तो इसलिए प्लीज आप ये सब कमेंट करते हैं जो भी करते हैं उससे ज्यादा फर्क पड़ता नहीं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप, अगर दिक्कत है तो बताइए, मैं हूं। अब आप कंपेयर करेंगे तो फिर वो गड़बड़ है यार, ठीक है। सबका अपना तरीका है, अपना नजरिया है क्लास करने का, क्लास लेने का, सबको जैसा फिट होता है वैसा फिट बैठता है, मेरे लिए ऐसा फिट बैठा, मैंने ऐसा किया। तो बाकी जो भी रहेगा ये समझ लीजिए कि आपके लिए मैं पूरे दिन रात लगा रहूंगा आपके लिए। कभी कोई दिक्कत आपको आएगी, डाउट आएगा, कोई भी प्रॉब्लम आती है, मैं हूं। अगर आपने बैच ले लिया है तो ऐसा नहीं कि बैच लेके मैं गायब हो जाऊंगा, मैं आपके साथ लगा रहूंगा, जब भी आपको कोई डाउट आएगा मैं हूं आपके साथ। सो, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि जब भी ऐसा हो आप प्लीज पढ़ाई फोकस करिए, पढ़ाई से सिलेक्शन होगा, इन चीजों से कोई मतलब है नहीं, इससे टाइम ही वेस्ट होगा आपका। और जो लोग भी कमेंट देख के चीजें देख के होता है तो उसको आप फोकस करिए सिर्फ पढ़ाई पे, ठीक है।
सतीश भाई देखिए जो भी है ना, देखिए जिसको भी एक बार मैं और बात कर लेता हूँ कि भाई बच्चे जो लाइव आए हैं काफी वो परेशान हैं, तो मैं बता दूं आपको जिनका भी जो भी कोर्स एक्सपायर है, व्हाटएवर जो भी चीजें आपकी हैं या जो कॉम्बो है, जो भी आपके डाउट्स हैं कि सर जेई एएलपी कॉम्बो लेना है या जो भी है, आप मुझे Whatsapp करिए। जो भी हो सकता है मैं अपनी तरफ से पूरा प्रयास करूंगा कि आपको कोई भी मानसिक तनाव ना आने पाए, आपको मेंटली आपको रिलैक्स करना है। मुझे बस ये मेरा मोटो रहता है कि आप पूरा फोकस होकर तैयारी कर सके आप, और जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो जानते हैं इस चीज को, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि आपका सिलेक्शन हो, आप इस एरा में इलेक्ट्रॉनिक्स में वैसे ही बड़ी दिक्कत होती है, ठीक है। तो बस ये इतनी ही बात करनी थी और माफी चाहता हूं मैं क्योंकि मजबूरी है। आप खुद समझ रहे होंगे कि भाई नहीं करेंगे तो क्या होता है कि आ, कई लोग इसी डाउट को पूछते हैं। बाकी जो लोग भी है सॉरी फॉर that, आप थोड़ा आगे बढ़ जाइएगा तो आपको फिर जो मेन कंटेंट आपका है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए thank you so much Satish भाई। मंडल भाई ये जो वैकेंसीज है आपकी आएंगी, आप परेशान ना होइए। बस अब आपसे तभी से हाथ जोड़ के विनती है, मुझे थोड़ा सा आगे बढ़ने दीजिए, नहीं तो फिर क्या होगा ना कि इसी में हम फंस जाएंगे, हमारा जो मेन मोटो है वो रह जाएगा, ठीक है। बाकी आप Whatsapp नंबर दिया है, आप मुझसे पूछिए, मैं आपको बताऊंगा जो भी रहेगा, ठीक है। Whatsapp नंबर जो है ना आप लिख लो यहाँ पे, ये Whatsapp नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे यहाँ पे जो भी आपके डाउट अदर डाउट हैं कोर्स को लेके, फीस को लेके, जो भी चीजें हैं आप यहाँ मुझे मैसेज कर दीजिए, जो भी रहेगा मैं प्रयास करूंगा आपको करने के लिए, ठीक है। चलिए आते हैं, शुरू करते हैं अब यहाँ पर। तो देखिए ये रहा आपका जो टेक्नीशियन का जो डेट उन्होंने दिया हुआ है, यानी कि जो आपका एग्जाम डेट है वो आपका एग्जाम डेट उन्होंने दिया हुआ है, जो लिस्ट निकली थी आपने देखा था, कब दिया है आपका इन्होंने, अक्टूबर से दिसंबर के बीच में, यानी कि आपका जो ये एग्जाम है टेक्नीशियन ग्रेड वन का, ये है अक्टूबर से दिसंबर के बीच में, यानी कि अक्टूबर भी पॉसिबिलिटी है और दिसंबर भी पॉसिबिलिटी है, इनके बीच में नवंबर भी हो सकता है, दिसंबर भी हो सकता है, लेकिन हम लेके चलेंगे अक्टूबर को। हमारा जो डेडलाइन रहेगा वो अक्टूबर रहेगा। तो हम ये प्रयास कर रहे हैं पूरा आपका कि जो ये आपका एग्जाम सिलेबस है ये आपका एनी how अगस्त के लास्ट तक मैं खत्म कर दूं, पूरा प्रयास रहेगा। ये लास्ट है, उससे पहले भी हो सकता है, ऐसा बिल्कुल नहीं कि नहीं हो सकता, लेकिन मैं लास्ट लेके चल रहा हूं ताकि सितंबर में और आराम से हम लोग प्रैक्टिस कर सके मोर एंड मोर, और अक्टूबर में आप एग्जाम दे दीजिए। और जहां तक मुझे पता है कि अक्टूबर में एग्जाम नहीं होगा, वो नवंबर दिसंबर जाएगा, लेकिन मैं एक प्रॉपर लेके चल रहा हूं डेडलाइन आपका, ठीक है। अगस्त लास्ट, अगस्त लास्ट मैं बोल रहा हूं, मैक्सिमम, मिनिमम नहीं, ठीक है। उससे पहले ही हम लोग अपना सिलेबस खत्म कर लेंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक बात और है कि यहाँ पे ये पहली बार पोस्ट आ रही है, तो आप बुक के लिए परेशान मत होइएगा, जितना मैं कराऊंगा उतना आप कर लोगे, उससे ज्यादा आपको नहीं पढ़ना है, ये गारंटी मेरी है, उससे ज्यादा आपको नहीं पढ़ना है, ये गारंटी मेरी है, ठीक है दोस्त मेरे। तो आपका जो डेडलाइन है मैंने आपसे बोल दिया है, आपका अगस्त लास्ट है, सितंबर अक्टूबर, अक्टूबर का एग्जाम है, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इस चीज को। आगे बात करते हैं कि जो आपके बेसिक डाउट होते हैं कि सर मुझे बैच में क्या क्या मिलेगा और क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, मैं आपको सब बता देता हूं अच्छे से, ठीक है। पहला आपका जो है ड्यूरेशन ऑफ कोर्स, कोर्स का जो ड्यूरेशन आपका है वो एग्जाम से पहले खत्म करना है मुझे, और अगस्त तक का मैंने बता दिया आपको, ठीक है। ये आपका डाउट क्लियर हो गया। बाइलिंगुअल पूरा प्रयास रहेगा, कंटेंट इंग्लिश में रहेगा रहेगा ही रहेगा, उसमें तो कोई टेंशन नहीं है। जो हिंदी वाले छात्र हैं जिनको कंटेंट हिंदी में चाहिए, बाकी बोलूंगा तो मैं हिंदी में ही, लेकिन अगर आपको हिंदी में कंटेंट चाहिए तो मैं आपसे जरूर कहूंगा कि आप दो तीन क्लास पहले डेमो देख लीजिएगा जो मैं अपलोड करने वाला हूं, उसको देखने के बाद ही आप इसको क्लास को ज्वाइन करिएगा। मेरा मोटो क्लास बेचने का नहीं है यार, मैं फिर से बता रहा हूं, आप समझ नहीं रहे उस चीज को। मैं चाहता हूं कि आप यहाँ पे आए तो आप सिलेक्शन लेके जाएं, आपके जो सपने हैं, आपके जो ड्रीम है ना, उनको मैं चाहता हूं कि मैं उसका एक माध्यम बनूं कि मैं आपका वो सिलेक्शन दिला सकूं, ठीक है। बाकी पीडीएफ आपको मिलती है क्लास के साथ, आपका जो क्लास रहेगा आपको मिल जाएगा पीडीएफ। पीडीएफ को कैसे आप प्रिंट आउट करेंगे, कैसे आप डाउनलोड करेंगे, मैं आपको सब बताने वाला हूं, आप परेशान मत होइए, ठीक है। तो ये तो हुई क्लास की बात आपकी। दूसरा आपका फुल थ्योरी रहेगा। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स का ई नहीं आता है, कंप्यूटर का सी नहीं आता है, मैथ का एम नहीं आता है, आपको मैं बेसिक से पूरा एडवांस लेके चलूंगा, एकदम निश्चिंत रहिए आप, ठीक है। और क्रैश बैच भी रहेगा आपका, प्रैक्टिस बैच भी रहेगा, लाइव क्लास आपकी होंगी और रिकॉर्डेड क्लास भी आपकी अवेलेबल हो जाती है। यानी जब लाइव क्लास आपकी हो जाएगी उसके बाद आपको रिकॉर्डेड क्लास वो मिल जाती है आफ्टर प्रोसेसिंग, यानी जो प्रोसेस होता है, प्रोसेस बाद आपको क्या मिलता है, आपको एक घंटे बाद वो रिकॉर्डेड क्लास मिल जाती है, ठीक है। उसको आप आराम से देखिए, कई बार कितनी बार देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। टेलीग्राम ग्रुप आपका बनता है, क्यों बनता है उसका रीजन है कि क्या होता है, कभी भी मान लीजिए क्लास मैंने नहीं ली या कुछ दिक्कतें आ गई हैं तो आपको मैसेज करना होता है, तो मैं ग्रुप बनाता हूं। ये वो ग्रुप नहीं है जिसमें आप चिट चैट कर सकें, ये चैटिंग वाला ग्रुप नहीं है। अगर आपके डाउट है तो डाउट आप मुझसे डायरेक्ट पूछिए, डायरेक्ट मुझसे पूछिए, कोई बीच में नहीं है कि हाँ कोई कॉलर है बीच में लगा हुआ है कि आप सर से बात करनी है, बात कराओ मुझे, आप डायरेक्ट मुझसे बात करिए। जब भी कोई डाउट हो आप मुझे मैसेज करिए, जितना भी हो सकेगा मैं ट्राई करूंगा कि आपको मैं उसी टाइम पर रिस्पॉन्स कर सकूं। मान लीजिए मैंने आपको रिस्पॉन्स नहीं किया तो आप थोड़ा वेट कर लीजिएगा दस से बारह घंटे का, अगर नहीं किया तो आप फिर से दोबारा मुझे मैसेज करिए, सर आपने रिस्पॉन्स नहीं किया, प्लीज इसका आंसर बता दीजिए आप, तो मैं आपको पूरा प्रयास करता हूं। वैसे 99.9% मैं रिस्पॉन्स कर देता हूं डाउट्स का खासकर, लेकिन मान लीजिए कभी बहुत सारे मैसेज आते हैं, अब मुझे ही हैंडल करना होता है, तो क्या होता है कि कहीं ना कहीं अगर दिक्कत हो गई तो फिर मैं आप मुझे एक बार, एक बार फिर से एक बार मुझे रिकॉल करा देना आप, ठीक है। तो ये आपका सीन है। और डाउट क्लियरिंग फैसिलिटी आपका बिल्कुल निश्चिंत रहिए, पूरा प्रॉपर डाउट क्लियरिंग होगा। अच्छा, बात करते हैं आपका यहाँ पर, तो एंड्रॉयड में और पीसी में इसको आप चला सकते हैं। पीसी मतलब आपके लैपटॉप में, कंप्यूटर में आप इसको चला सकते हैं और एंड्रॉयड चला सकते हैं आप, ठीक है। और बात करते हैं क्लास टाइम टेबल की, तो आपका जो टाइम टेबल है अभी आपका नौ बजे क्लास रहेगा डेली, मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार रहेगा नौ बजे, एक घंटे क्लास कम से कम रहेगी। अब कहेंगे सर फिर सिलेबस कैसे खत्म होगा? सैटरडे संडे भी क्लास होगी, लेकिन मंडे टू फ्राइडे आपका रहेगा टेक्निकल पार्ट, कैसे होगा मैं बताने वाला हूं आपको, ठीक है। और शनिवार रविवार को हम करेंगे कोई अदर सब्जेक्ट, जिससे कि हमारे कम से कम दो सब्जेक्ट साथ में चलते रहें और हमारा सिलेबस बहुत स्मूथली खत्म होता रहे। बात समझ आई दोस्त? तो यानी आपकी सातों दिन क्लास रहेगी। मंडे टू फ्राइडे में नाइन पीएम फिक्स टाइम रहेगा, बाकी सैटरडे संडे में शनिवार रविवार को ये एज पर द रिक्वायरमेंट, क्योंकि भाई फैमिली मैन हम भी हैं और आप लोग भी होंगे बहुत सारे फैमिली मैन, तो आप जानते हैं फैमिली में थोड़ा बहुत ध्यान देना पड़ता है, मजबूरी है ना, तो वो टाइम फिर क्या होता है, फ्लेक्सिबल है, वो आपको टाइम टेबल में दिख जाएगा। कैसे दिखेगा मैं आपको बताने वाला हूं अच्छे से। तो ये है, मैं छुपा नहीं रहा कुछ कि छुपा रहा हूं कि सर आपने तो कहा था कि पूरा सातों दिन नौ बजे रहेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मंडे टू फ्राइडे नौ बजे रहेगा। और हो सकता है कभी कभी मान लीजिए कभी कुछ दिक्कतें आ जाती हैं तो क्लास आपकी नौ से हो सकता है मैं साढ़े आठ कर दूं पहले या साढ़े नौ कर दूं, लेकिन क्लास आपकी डेली होगी, ये गारंटी है।
पूरा प्रयास करेंगे आपको क्लास डेली हो, अगर कोई क्लास मिस हो गई तो मैं उसको क्लास को एक्स्ट्रा क्लास लेके आपको कवर कर दूंगा। चलिए बहुत बढ़िया, thank you so much Satish भाई बताने के लिए, आंसू भाई को ऐसे आप बताते रहिए, बाकी thank you so much, thank you so much Satish भाई, ठीक है, तो हमारी हेल्प हो जाएगी। आइए बात करते हैं यहाँ पर। तो अब आपको टाइम टेबल कहाँ मिलेगा, आपने ये ऐप डाउनलोड किया होगा प्यारा सा सुंदर सा, और ये आपका है टाइम टेबल। तो जो भी कोर्स में आपने इनरोल किया होगा, जैसे अभी आपने टेक्नीशियन में इनरोल किया होगा तो आपको यहाँ पर टाइम टेबल दिखता है। आपकी जो आने वाली क्लास है, जैसे कि आज ये क्लास आपकी हो रही है ग्यारह मार्च को, तो बारह मार्च की क्लास आपकी जैसे कि मैं रात में क्रिएट कर देता हूं, जैसे आपको नहीं दिखी तो आप परेशान मत होना, ठीक है, हो सकता है वो सुबह क्रिएट कर दूं मैं, बाकी दो तीन दिन क्लास में एक्स्ट्रा में एडवांस में क्रिएट कर दूंगा, जिससे कि आपको दिक्कत ना रहे, ठीक है। आपको यहाँ पे दिखता है आपका, ठीक है, कोई दिक्कत, बाकी कोई डाउट रहेगा तो ये नंबर आप नोट कर लो। कब तक आपके सिलेक्शन तक, मैं फिर से बोल रहा हूं, वन स्टेज एग्जाम है, ऐसा जल्दी होता नहीं है, वन स्टेज एग्जाम है, जी जान लगा दीजिए भाई साहब, छह महीने एकदम गर्दा मचा दीजिए और ये जॉब लेके निकल जाइए, क्योंकि ऐसे मौके बाबा नहीं मिलते मेरे दोस्त, ठीक है। आइए आगे बात करते हैं हम लोग। आपका बात आती है पीडीएफ की, कि सर पीडीएफ कैसे लेंगे। देखिए पीडीएफ क्या होता है कि आपके वीडियो के साथ लगा होता है, ठीक है, वो कब लगा रहेगा, आपकी लाइव क्लास होगी, वो एक घंटे प्रोसेस होगी, प्रोसेस होने के बाद क्या होता है कि हम पीडीएफ को साथ में अपलोड कर सकते हैं। तो क्या होगा भाई, जैसे ही आप देखेंगे तो आपको क्लास के साथ ही पीडीएफ मिल जाती है। फिर जब पीडीएफ में जाएंगे तो आपको यहाँ पे तीन डॉट मिलते हैं, तीन लाइन आपको ऐसे मिलेंगी। जब इस तीन लाइन पे क्लिक करेंगे आप तो क्या होता है कि आपको यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन मिलते हैं। एक होता है एक्सपोर्ट का, एक होता है डाउनलोड का, एक होता है ओपन इन वेब का। अगर आपको प्रिंट आउट निकालना है, बहुत ध्यान सुनिएगा, अगर आपको प्रिंट आउट निकालना है तो याद रखिए एक्सपोर्ट पे आपको क्लिक करना है। किस पे? एक्सपोर्ट पे। कहां करना है दोस्त मेरे, मैं फिर से बता दूं, अगर आपको प्रिंट आउट करना है तो आपको एक्सपोर्ट पे करना है। किसके लिए? प्रिंट आउट के लिए, ठीक है दोस्त। ये आपके मोबाइल में सेव होगा, आप इसको प्रिंट आउट निकाल सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। अगर आपने डाउनलोड किया तो आपकी ये ऐप पर ही सेव रहेगा और आपका वैलिडिटी एक्सपायर होने के बाद आपका वो पीडीएफ भी चला जाएगा। तो आप सभी से मैं कहूंगा कि आप लोग एक्सपोर्ट पे क्लिक करिएगा, जिससे आपको पीडीएफ मिल जाए साथ में। क्या ये बात समझ आई दोस्त मेरे? और कोई भी समस्या रहेगी, और ये जो आपका टेलीग्राम का पेड ग्रुप लिंक है, ये आप जो क्लास देख रहे हैं ना, ये आपका आरआरबी का लोगो बना होगा टेक्नीशियन ग्रेड वन नाम से, उसके अंदर ये क्लास आप देखेंगे, वहीं पे ही आपको टेलीग्राम पेड ग्रुप लिंक का एक बन जाएगा और वहां आपको लिंक मिल जाएगा। अभी लिंक क्रिएट नहीं हुई है, लिंक क्रिएट होगी आपकी, मान चलिए दस से पंद्रह दिन बाद मैं क्रिएट करूंगा और वहां मैं आपको मैं लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप जुड़ जाइएगा, ठीक है, कोई दिक्कत बात नहीं रहेगी। तो यहां तक कोई दिक्कत, तो आपका पीडीएफ प्रिंट आउट का हो गया, आपका टाइम टेबल का हो गया, ठीक है। अच्छा जी, आगे बात करते हैं। अच्छा डाउट, एक और बात, यहां पे जो लिखा है ना माई डाउट लिखा हुआ है, ये ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि मैं खुद हूं आपके डाउट क्लियर करने के लिए, तो फिर आप सीधे यहां मुझे डाउट भेजिए। बाकी यहां पे रहता है तो मैं देख लेता हूं, आपको मैं मैसेज कर देता हूं कि आप काइंडली व्हाट्सअप कर दीजिए, तो मैं आपको वहां पे कर देता हूं, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। और आपका कोर्स जो होता है वो होता है परचेज में, आपको पता ही है। आइए आगे बात करते हैं। अब आती है बात रिक्रूटमेंट प्रोसेस की, कितना बेहतरीन है। पहला आपका सीबीटी है, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन है। कितना बेहतरीन है ना, बड़ा अच्छा लगता है ये देखिए कि पहले सीधे सीबीटी वन, सीबीटी वन टू नहीं, सीधे सीबीटी आपका, सीधे आपका मेडिकल, वो डीवी, फिर आपका मेडिकल डायरेक्ट। अब इसमें आपका जो पेपर है बहुत ध्यान समझिएगा, 90 मिनट में आपके 100 क्वेश्चन हैं, तो जो लेवल ऑफ क्वेश्चन रहेगा बहुत ही हाई फाई नहीं रहेगा। मैं फिर से बता रहा हूं, 90 मिनट में 100 क्वेश्चन करने हैं। सिलेबस काफी वास्ट है, पूरा सिलेबस कवर करना है आपको, याद रखिएगा, क्योंकि सिलेबस में बहुत डेप्थ नहीं जाएगा, ये बहुत डीप नहीं जाने वाले हैं, ये ऊपर ही ऊपर टच करने वाले हैं, लेकिन सभी को आपको पढ़ना पड़ेगा। ये मैं सेल्फ स्टडी वाले बात कर रहा हूं, और जो जिन्होंने कोर्स लिया हुआ है उनको टेंशन ही नहीं, वो तो मैं हूं साथ में आपके। और जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनको भी टेंशन नहीं लेना है, ऐसा नहीं कि आपको कोर्स लेना ही लेना है, कि सर ने बोला तो लेना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं बहुत अच्छे से, डोंट वरी, ठीक है। तो 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन करना है और आपका 1/3 की मार्किंग है, और ये मिनिमम कट ऑफ आपके हैं 40% होता है किसके लिए, आपका यूआर के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, ठीक है। यानी आपको 40 नंबर 100 में से लाने ही पड़ेंगे, 100 में से आपको 40 नंबर क्या करना पड़ेंगे, लाने ही पड़ेंगे आपको, ठीक है। और बाकी जो कैटेगरी आपकी है वो आप जानते ही हैं कि आपका 30% ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए आपका ये। अब ये मत सोचिए कि ये कट ऑफ है, ये कट ऑफ नहीं है, मतलब आपको मिनिमम 40 नंबर लाना ही पड़ेगा। अगर आपके 40 से कम आ रहे हैं तो आप वैसे ही डिस्क्वालीफाई हो गए। ये सिर्फ मिनिमम वो है कि हाँ भाई 40 नंबर आपको 100 में से लाने हैं, उसके बाद कट ऑफ आपकी 70 80 तक जा सकती है, क्योंकि रेलवे की डिमांड है, आप जानते ही हैं, प्लस बहुत ज्यादा इनसे वेट कर रहे हैं लोग बाग, तो आजकल 60 70% कट ऑफ जा रही है। मैंने एग्जाम जो अभी हाल फिलहाल मैंने देखे हैं उनमें आपका 60 70% कट ऑफ जाता है। भाई कट ऑफ का एक्सपर्ट मैं नहीं हूँ, मैं पढ़ाने का एक्सपर्ट हूँ, आप लोग मुझे जानते ही हैं, तो मैं पढ़ाऊंगा आपको तन मन धन से, बाकी कट ऑफ वाला चीजें रहेंगी वो देख लेंगे बाद में, ठीक है मेरे दोस्त। चलिए आगे बढ़े, आइए आगे बढ़ते हैं। तो उन्होंने बोला भाई जो सीबीटी में आप स्कोर मार्क करेंगे उसके लिए फर्दर आप क्वालिफाई होंगे नेक्स्ट एग्जाम के लिए, यानी एग्जाम मतलब क्या, नेक्स्ट मेडिकल के लिए आपका, ठीक है। और फिर आपका जो डीवी है फिर मेडिकल आपका, पहले डीवी होता है फिर आपका मेडिकल होता है। अब आती है बात आपके सिलेबस की, मैं आपको क्लियर कर दूं, इस कोर्स में आपका ये जो पोर्शन है बिल्कुल नहीं होगा और ये पोर्शन बिल्कुल नहीं होगा, यानी कि आपका जो 25 नंबर है ये मैं नहीं कराने वाला हूं क्योंकि मैं इसका एक्सपर्ट बिल्कुल नहीं हूं। बाकी जो ये आपके 75 नंबर है ये मैं कराने वाला हूं आपको बहुत अच्छे ढंग से, बहुत बढ़िया ढंग से, यानी 75 नंबर में मैं पूरा ये प्रयास करूंगा कि आपको 75 में 75 मिल जाए। बाकी ये कहना मतलब कि अगर बात करें तो एज अ इंजीनियर कहना लाजमी नहीं है, क्योंकि प्रैक्टिकली ये चीज पॉसिबल नहीं होती है जैसा कहा जाता है लोग बात, ठीक है। लेकिन 70 का टारगेट रहता है, आप याद रखिए। बाकी पूरा प्रयास रहेगा कि आपको 75 का दिया जाए, लेकिन 70 का टारगेट पूरा रहेगा और वो 200% रहेगा मेरी तरफ से।
देखिए बैच लेने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा जब तक आप खुद नहीं पढ़ेंगे। तो इसलिए जो ये आग आपने लगा रखी है अपने अंदर, उसको जलते रहना है कब तक? जब तक आपका एग्जाम ना हो जाए, क्योंकि समय बहुत कम है, समय नहीं है मेरे दोस्त। छह महीने यूं निकलते हैं। बात करूं मैं तो देखिए मार्च तो मैं काउंट ही नहीं कर रहा, मैं अप्रैल, क्योंकि मार्च में भी होली है, तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, पांच महीना है किनके, सितंबर और अक्टूबर मान लो अगर अक्टूबर उन्होंने डेट निकाल दी फिर तो हो गया भाई। बात समझ नहीं समझ रहे हैं? बाकी उम्मीद है कि नवंबर दिसंबर आएगा, लेकिन अपने को अक्टूबर देखना है, तो इसलिए जी जान से लग जाइएगा अच्छे से आप, ठीक है। कैसे? मान लो क्लास आपकी चल रही है एक घंटे की डेली, ठीक है, वो मेरा काम है। बाकी आपको रीजनिंग और आपका जो करंट वाला पार्ट है ये तो खुद से करना है ना आपको। बात समझ समझ रहे हैं? ये नहीं कि सर ने एक घंटे पढ़ाया नौ से दस, फिर उसके बाद दिन भर मौज कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं। आपको करंट अफेयर्स और जीएस जी के जो आपका है इसको बहुत अच्छे से कवर करना है, रीजनिंग को बहुत स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि 25 में से यहाँ 20 आपने खींच दिया ना तो बाकी यहाँ तो खींच लोगे काम हो जाएगा आपका। एट्टी एट्टी मान चलो, एट्टी एट्टी फाइव और अराउंड आपका रहेगा तो सेफ रहेगा आपका बहुत बढ़िया से। बात समझ समझ रहे हैं? तो इसलिए अपना एक शेड्यूल बना लो आप प्रॉपरली ढंग से। रात में क्लास आपकी होगी इसकी, आप दिन में रख लो, पूरा रीजनिंग हो गया आपका, ये हो गया। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो कंप्यूटर सिलेबस है आपने नहीं देखा होगा, आपने देखा होगा बिल्कुल। और जो फिजिक्स वाला पार्ट है वो भी आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो मैं पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि आपको भी अपनी तरफ से थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा। बात समझ समझ रहे हैं? अपनी तरफ से पुश करेंगे तभी आप इस चीजों कर पाएंगे। क्लियर है दोस्त मेरे? तो ये आपका है। तो याद रखिए मैं ये 25 मार्क्स नहीं पढ़ाने वाला हूं, मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं आपसे झूठे वादे नहीं करूंगा बिल्कुल भी, जो करूंगा सही करूंगा, ठीक है। क्योंकि अगर मैं इसके लिए, कई लोग बोल रहे हैं सर फैकल्टी हायर कर लो, तो फैकल्टी हायर करने का मतलब नहीं बनता यार, क्योंकि वो फिर गड़बड़ हो जाता मामला, ठीक है। तो 75 की बात करते हैं अपन लोग, और इन्होंने साफ साफ बोला हुआ है कि ये जो आपका नंबर है, इन्होंने बोला हुआ है कि द सब्जेक्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन आपका जो है ये पेपर में वेरी, यानी ये वेरी कर सकता है, और जो वेरी करता ही करता है। आरआरबी जेई में अगर मैं बात करूं आपसे, तो आरआरबी जेई का मैंने वीडियो बनाया हुआ है ओरिएंटेशन, आप उसको देख लीजिएगा, सभी लोग देख लीजिएगा, जो बीएससी वाले हैं वो भी देख लीजिएगा, जो सीएस वाले IT वाले हैं वो भी देख लीजिएगा, बाकी जो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले हैं वो तो देखेंगे ही। मैंने डाल रखा है आरआरबी जेई के फोल्डर में, वहां पे आप देखना मार्क्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है टेक्निकल सब्जेक्ट का वो चेंज हुआ है बहुत जबरदस्त तरीके से, तो यहां भी वेरी करेगा वो। आप ये मत सोचना कि 35 नंबर आपका जो है बेसिक साइंस इंजीनियरिंग है तो 35 नहीं, ये 40 भी दे सकते हैं उठा के, ये क्या पता, क्योंकि उसका रीजन है। अभी आप सिलेबस को पूरा डिकोड करोगे ना, मैंने डिकोड किया हुआ है, आपने देखा होगा, लेकिन मैं यहाँ पे और डिटेल में डिकोड करने वाला हूं आज, ताकि आपको क्लैरिटी मिले कि हाँ कैसे आपको तैयारी करनी है, किस लेवल पे आपको तैयारी करनी है। बात समझ सकते हैं आप लोग? नमस्कार नमस्कार शर्मा जी नमस्कार। अब आइए आगे बात करते हैं कि जो सिलेबस आपका है, जनरल अवेयरनेस आप देख लेना और जनरल आपका रीजनिंग आप देख लेना खुद से, ये आपके ऊपर है, ये आपको देखना है। और हम बात करते हैं अब इसकी। देखिए कंप्यूटर में टेंशन नहीं है, कंप्यूटर में चीजें साफ साफ लिखी हुई हैं, आपका एक basic of computer and application का फोल्डर बन जाएगा, जो हम कराएंगे आपको, लेकिन ये अभी स्टार्ट नहीं होगा, ये बाद में स्टार्ट होगा। उसका कारण बताऊंगा मैं आपको। ये 20 मार्क्स का है, अभी हम चर्चा इस पे नहीं करेंगे, चर्चा हम आगे करने वाले हैं, इस पर चर्चा नहीं करने वाले हैं, ठीक है। अच्छा एक बात आ रही है यहाँ पर, जो कंप्यूटर आपका बेसिक और एप्लीकेशन आपका है, तो यहाँ पे इनपुट आउटपुट डिवाइस हो गया, कंप्यूटर वायरस हो गया, वेबसाइट हो गया, वेब ब्राउजर हो गया, ये सब बहुत आसान है, ये इसको आप आराम से सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आपका पेड में नहीं हो रहा है तो इसको आप वैसे भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आजकल तो आप समझ रहे हैं कि भाई पूरा भरा पड़ा है कंटेंट से, हर एक चीज भरी पड़ी है। तब तक आप इसको देखते रहिएगा। अगर आपको लग रहा है कि हाँ कि पूरे दिन टाइम मिल रहा है सर मेरे को पढ़ने के लिए, तो आप कंप्यूटर सामने देखते रहिएगा, क्योंकि अभी कंप्यूटर आपका नहीं होगा, क्या होने वाला है मैं आपको वही बताने वाला हूँ, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, सेक्शन वाइज के पेपर नहीं आएगा संदीपन मंडल साहब, ये सेक्शन वाइज नहीं आता है आपका, ये मिक्सअप हो जाता है। अगर आपने देखा हो तो वैसे ही आपका रहता है, ये नहीं कि आपका ये स्टार्ट हुआ तो ये खत्म, फिर ये स्टार्ट हुआ तो ये खत्म, ऐसा आपने देखा होगा उसमें, तो आपको ये पता चला होगा। बाकी देखते हैं इस बार क्या करने वाले हैं लोग। तो ये प्रीवियस में तो ऐसा नहीं हुआ था, बाकी इस बार देखते हैं क्या करते हैं ये लोग। Got it. चलिए बात करते हैं। तो आपका ये 20 नंबर का है, तो इसमें आप कुछ चीजें खुद से कर सकते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं खुद से बोल रहा हूं, मतलब ये नहीं कि मैं पढ़ाऊंगा नहीं, मैं पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी ये नहीं चलेगा। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर आपके पास 24 आवर्स है तो 6 घंटे सोइए, 18 घंटे आपके पास टाइम है, तो आप इसमें इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या होता है, माउस होता है, कीबोर्ड होता है, प्रिंटर होता है, आपका ये सब चीजें होती है, आप आराम से पढ़ सकते हैं। बाकी जो भी रहेगा मैं आपको कराऊंगा। ये 20 नंबर का आपका है। आगे बात करते हैं मैथ की, तो मैथ भी आपका कितने नंबर का है भैया, 20 नंबर का, ये भी आपका मैथ है, ठीक है। और 20 नंबर में अगर मैं आपसे बोलूं तो ये जो नंबर सिस्टम हो गया, रेशनल इरेशनल हो गया, पाइथागोरस थ्योरम हो गया, क्वाड्रेंट ज्योमेट्री हो गया, ये सभी आप क्लास 10 तक की बुक उठा लो, क्लास 10 की एनसीईआरटी उठा लो आप, ठीक है, या आपकी जो स्टेट बोर्ड की बुक है, राजस्थान बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, कोई बोर्ड आपका हो, एमपी बोर्ड हो आपका, उड़ीसा बोर्ड है, कोई बोर्ड आपका हो, आप उठा लो, आपको यहां तक पूरा उसमें से जो बेसिक पार्ट है उसको एकदम चार्ट जाना है, ठीक है। कैसे कि भाई आपका जो नंबर सिस्टम होता है, भाई नंबर सिस्टम में आप नंबर्स पढ़ते हैं, कितने टाइप के नंबर होते हैं, रियल नंबर, रेशनल, इरेशनल आपके जो होते हैं, परिमेय अपरिमेय संख्याएं होती हैं आपकी, प्राकृतिक संख्याएं होती हैं आपकी, वास्तविक संख्या आपकी होती हैं, ये सभी जो बातें होती हैं। फिर उसके बाद क्या हुआ, बोर्ड मास आपका होता है, ब्रैकेट ऑफ डिवाइड डिवीजन आपका होता है, फिर मल्टीप्लाई होता है, एडिशन सब्ट्रैक्शन होता है आपका, फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपका होता है, उसमें आपका अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, A X square plus B X plus C आपका क्या होता है, उसमें ग्राफ कैसे बनता है, आपका अपवर्ड है या डाउनवर्ड है, आपको लग रहा है स्पीड ज्यादा है तो स्लो कर लेते हैं। बाकी आप खुद से भी कर सकते हो ये चीज। आजकल तो बड़ा अच्छा हो गया है, पहले था दिक्कत कि भाई कैसे बोले सबको स्लो करो, आपके पास है, आप पीछे घुमाओ, स्पीड स्लो करो, फिर पढ़ो, मतलब हर तरीके से आप यूटिलाइज कर सकते हो बहुत बढ़िया से। तो क्वाड्रेटिक द्विघात समीकरण को आप बोल देते हैं, ठीक है। इसमें आपका alpha plus beta, alpha into beta, उस पर क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, आप इसको पढ़िए आराम से, ठीक है। फिर आगे बात आती है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की, एपी की। इसमें क्या होता है आपका समांतर श्रेणी आप इसको बोल देते हैं, इसमें आपका होता है ए, फिर आपका होता है डी, कॉमन डिफरेंस को बोल देते हैं आप, ठीक है। फिर आपका इसमें एस एन का फॉर्मूला होता है, ए एन का फॉर्मूला होता है, ए एन में और एस एन में रिलेशन होता है आपका। ये सब आपने पढ़ा होगा, तो फटाफट इनको आप रिकॉल कर लीजिए। भाई कब तक वेट करेंगे आप, कि सर पढ़ाएंगे तो पढ़ेंगे ना, आपको सिलेक्शन लेना है मेरे दोस्त, इसलिए बोल रहा हूं मैं आपको कि ये सब साथ में निपटाते जाइएगा। जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको और मजा आएगा। फिर हम क्वेश्चन फोकस करेंगे, क्वेश्चन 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 करेंगे धुआंधार, ठीक है मेरे दोस्त। तो ये आप आराम से देखिए। फिर आपका आता है क्या, सिमिलर ट्रायंगल्स आपके जो आते हैं, ट्रायंगल्स जो होते हैं आपके भाई, कॉन्ग्रुएंसी होता है आपका, उसमें बहुत सारी बातें पढ़ते हैं आप, उसमें आपका भाई पाइथागोरस थ्योरम हो गया, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके हो गए। फिर आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आ गया, उसमें एक्स वाई कोऑर्डिनेट होते हैं आपका, उसमें first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant हो गया आपका। एब्सिसा क्या होता है, मेंटिसा क्या होता है, ये सब बातें आपसे पूछी जाती हैं दोस्त, ठीक है। नहीं नहीं मॉडल साहब सेम सिलेबस नहीं है, क्योंकि उसमें कंप्यूटर वाले वहां पे थोड़ा सा अलग हल्का सा है, बाकी चीजें वही है, बस थोड़ा बहुत डिफरेंस हल्का सा है, don't worry, ठीक है। जो रहेगा मैं कराऊंगा आपको, ठीक है, आप उसके परेशान ना हो बिल्कुल भी, एकदम टेंशन फ्री रहो। मैंने क्या बोला आपको कि जब आपने ज्वाइन कर लिया, ये थोड़ी कि टाटा बाय बाय नहीं पढ़ाऊंगा मैं, सब कराया जाएगा आपको अच्छे से, ठीक है। आगे बात करते हैं तो यहाँ पर सरफेस एरिया वॉल्यूम हो गया आपका, हाइट डिस्टेंस आपका हो गया, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री जो होता है आपका, टेन थीटा बहुत यूज होता है इसमें आपका, क्यों यूज होता है, क्योंकि टेन थीटा क्या होता है आपका, बेस अपॉन में आपका होता है, क्या होता है बताओ भाई, आपने पढ़ा लाल बटे कक्का, लंब बटे आधार, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, तो वही आपका होता है यहाँ पर। सब बातें करेंगे यहाँ पर। तो ये चीजें जो है ना, ये आप खुद से भी कर सकते हैं अभी साथ के साथ, ठीक है, क्योंकि इसकी क्लास भी बाद में स्टार्ट होगी, कंप्यूटर की और मैथ की क्लास जो होगी वो बाद में स्टार्ट होगी। अब आती है बात किसकी दोस्त मेरे, अब आती है बात मेरे देश की, दिस वन, यही मुझे पहले डिकोड करना है। हमारा पहले मेन फोकस किसका है, बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का, यही आपका मेन है जिसको मुझे डिकोड करना है, इसको आपको ध्यान रखना है। अब कैसे डिकोड करना है वो समझो आप। मुद्दा ये है कि जब मैंने सिलेबस को फिर से देखा, कल आप मैंने आपको बताया था, तो कल मैंने देखा, फिर दोबारा देखा मैंने, फिर दोबारा देखा मैंने, फिर चौबार देखा मैंने, और यहाँ पे ये रियलाइज हुआ यार दोस्त मेरे कि जो फिजिक्स देखो यहाँ पे जो फोल्डर बनेगा वो तीन बनेगा। मैं फिर से बता दूं, यहाँ पे फोल्डर बनेंगे तीन। एक बनेगा फिजिक्स फंडामेंटल नाम से, क्या बनेगा आपका, फिजिक्स फंडामेंटल नाम से। इसमें आपका ये पूरा पार्ट रहेगा, कहां तक रहेगा, टेम्परेचर तक रहेगा, तापमान तक रहेगा। एक फोल्डर बनेगा, देखो बेसिक साइंस इंजीनियरिंग आपका एक बड़ा फोल्डर रहेगा, उसके अंदर आपका एक फोल्डर बनेगा दिस वन, इसमें पूरा ये पार्ट रहेगा। फिर बनेगा आपका एक क्या, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म, इसका एक पूरा पार्ट बनेगा, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म का पूरा पार्ट बनेगा, और इसमें जितने भी आपके हैं ये ये पूरा आएगा, और लास्ट में आपका बनेगा इलेक्ट्रॉनिक एंड मेजरमेंट आपका ये चीज। तो ये तीन फोल्डर आपको मिलेंगे किसके अंदर, बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग के अंदर, ये तीन फोल्डर आपको मिल जाएंगे। गॉट it? अरे वाह सतीश भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड, ठीक है। तो ये पहले हमारा फोकस रहेगा इस सिलेबस पे, कंप्यूटर मैथ आप करते रहिएगा साथ में पैरेलली, बाकी मेरा पहले फोकस रहेगा इसको मुझे डिकोड करना है अच्छे से। जब ये हो जाएगा, और मैंने आपसे कहा था ना Monday to Friday, Monday to Friday, सोमवार से शुक्रवार चलेगा ये वाला पोर्शन, और जो आपका बचा सैटरडे संडे, शनिवार रविवार, उसमें कौन सा चलेगा आपका, चलेगा ये दोनों में से कोई एक, या तो कंप्यूटर या तो मैथ। और मैथ भी वो भी कौन सा, ये जो आपने नहीं पढ़ा हुआ है इसकी डिमांड बात हम करेंगे, समझे दोस्त। तो इससे आपका सिलेबस बड़ा स्मूथली खत्म होगा, बहुत प्यार से, बहुत आराम से खत्म होगा और बहुत ही तरीके से आप कर पाएंगे उसको। चलिए बातें यहां पर, और इसको ही हमको समझना है, इसको कैसे कवर करना है वो समझिए आप। देखिए दिक्कत मुझे यहाँ बिल्कुल नहीं है फिजिक्स फंडामेंटल में, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने साफ साफ नाम लिखा हुआ है तो आपको वही पढ़ना है, फालतू कुछ नहीं पढ़ना है। जैसे कि यूनिट्स, जितने मात्रक आपके होते हैं, सात फंडामेंटल होते हैं, फिर ड्राइव्ड होते हैं, फिर एमकेएस, सीजीएस, एफपीएस होते हैं, आपको ये पता ही है। फिर आपका आता है मेजरमेंट्स, आप मेजरमेंट करते हैं उसके लिए जो भी है आपका। फिर आपका आता है मास, मास क्या होता है, द्रव्यमान को आप बोल देते हैं, वेट क्या होता है, भार क्या होता है। फिर आप बोल देते हैं क्या, डेंसिटी, घनत्व आपका। अब ये नहीं कि डेंसिटी घनत्व तो हो गया, नहीं नहीं, डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है, द्रव्यमान बटे आयतन। वो कैसे आप देखते हैं, क्या चीजें होती है वो हम डिस्कस करेंगे। वर्क पावर एनर्जी है, स्पीड वेलोसिटी है, हीट टेम्परेचर है। यहां पर उन्होंने साफ साफ दिया हुआ है। और देखिए कितनी अच्छी बात है यार कि बाय गॉड आप समझ लो कि जो डिप्लोमा बीटेक वाले हैं, खासकर इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, उनके लिए तो सोने पे सुहागा है। बाकी जो बीएससी वाले हैं, अदर जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए भी ऐसा नहीं, नहीं है, वो उनके लिए भी अच्छा है ये, लेकिन आपके लिए ज्यादा बेटर ना, क्योंकि आपको भाई एएलपी में और जेई मौका मिल जाएगा। आप समझ रहे हैं, नहीं समझ रहे? तो ये तो आपको साफ साफ दिया हुआ है, तो यहां तो मुझे टेंशन बिल्कुल नहीं है भाई। उठाया यूनिट, पढ़ाया, खत्म, मेजरमेंट पढ़ाया, खत्म, मास पढ़ाया, खत्म, वेट पढ़ाया, खत्म। ये सब हार्डली आधे आधे घंटे टॉपिक हैं, आधे आधे घंटे में आप उड़ा देंगे पूरा कि भाई मास उठाया, मास से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं कि भैया मास क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है कि स्केलर क्वांटिटी है। भैया मास आपका स्केलर क्वांटिटी है, क्यों है? क्योंकि भैया ये हर जगह सेम रहता है। अगर आपका पांच किलो मास है, अर्थ पे है, द्रव्यमान जो होता है आपका पांच किलो यहाँ पे है, तो आपके चंद्रमा या मून पे भी क्या होगा, पांच किलो ही रहेगा। यानी कि ये दिशा के साथ, यानी डायरेक्शन के साथ ये अपना मैग्नीट्यूड चेंज नहीं करता। बात सही है। तो क्या हो गया आपका, ये स्केलर क्वांटिटी हो गया। मास रिलेटेड जो भी पॉइंट्स हैं फटाफट आपको समझाएंगे और आपका सीधे सीधे कट टू कट बात होगी, फालतू बात नहीं होगी कि हाँ कुछ भी लिखा दिया, चलो भाई लिखो मास, क्या होता है मास ना, मास के आने से क्या हुआ, इनर्शिया जो होती है वो किस पे डिपेंड करती है, बहुत सारी बातें जो होती है वो सब देखेंगे हम यहाँ पे। यहाँ पे सब बात करेंगे अपन, वेलोसिटी दिया हुआ है, स्पीड दिया हुआ है, इसकी हम बातें करेंगे। यहाँ पे दिया हुआ है इसलिए टेंशन नहीं है। अब आते हैं वापस कहाँ पे, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म में। यहां पे भी मजे की बात यह है कि सब दिया हुआ है आपको, इलेक्ट्रिक चार्ज, वैद्युत आवेश, अब इसकी जितनी प्रॉपर्टी होती है सब बात कर लेंगे। भैया चार्ज क्या होता है आपका, स्केलर क्वांटिटी होता है, ये क्वांटाइज्ड होता है, ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। अगर चार्ज का वेलोसिटी रुका रहेगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। अगर मूव करेगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, यानी करंट बन जाएगा। अगर उसमें एक्सेलरेशन आ गया मेरे दोस्त तो रेडिएशन बन जाएगा, जिसको बोलते हैं विकिरण आप बोल देते हैं, ठीक है।
तो इलेक्ट्रिक फील्ड, फिर उसके बाद दिया हुआ है फील्ड आपका दिया है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपका क्या होता है, ये आपका होता है वेक्टर क्वांटिटी। फिर इसकी जितनी प्रॉपर्टी है आप सब बता देंगे। फिर इंटेंसिटी क्या होती है, तीव्रता जिसको आप बोल देते हैं। फिर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, वैद्युत क्षेत्र का जो विभव होता है उसकी बात करेंगे। फिर डिफरेंस की बात करेंगे। तो यहाँ भी मजे की बात यह है कि आपको टॉपिक के नाम दिए हुए हैं। यहाँ पे देखो टॉपिक के नाम सब दिए हुए हैं। सिंपल इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होती है, जो आपकी साधारण जो आपका सर्किट परिपथ होता है आपका। और यहाँ पे देखो conductor, non conductor, Ohm's law, its limitation, resistance, ये सब आपको दिया हुआ है। तो यहाँ भी मुझे टेंशन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, आपने उसको पढ़ा, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं हमने फटाफट पूरे कर लिए, बात खत्म, पूरा टॉपिक खत्म, स्वाहा। मैटर फंसेगा यहाँ पे। और यही चीज हुआ था आईबीजीओ एग्जाम का आया था, मैंने आपसे पहले भी कहा था आईबीजीओ में मैंने जब भी कहा है टचवुड ऐसा ही रहे हमेशा, क्योंकि वो एक्सपीरियंस हो गया है पेपर कराते कराते और एग्जाम देते थे। क्योंकि देखिए जो फिक्स्ड पैटर्न पेपर होता है उसमें दिक्कत नहीं आती, दिक्कत आती है जब आपका पैटर्न चेंज होता है और फिर वहां पे जो सिलेबस आपको दिया जाता है उसके हिसाब से। दिक्कत कहां आने वाली है, यहां पे आने वाली है। और ये समझ रहे होंगे सभी लोग, जो लोग भी ऑलरेडी बीटेक या डिप्लोमा कर चुके हैं और तैयारी कर चुके हैं, तो उनको इस चीज का आइडिया होगा कि यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाली है, यहाँ पे तो हम मैनेज कर लेंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत आएगी यहाँ पे कि बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स में तो बहुत कुछ है पढ़ने को मेरे दोस्त, कितना कवर करें। डिजिटल में तो पूरा भरा हुआ है, Boolean algebra, number system, K map, फिर आपका कॉम्बिनेशन सर्किट, उसमें half adder, full adder, subtractor, comparator, फिर आपका सीक्वेंशियल आ गया, फिर आपका D to A, A to D, सब आ गया इसमें। तो भैया कहां तक पढ़ें, दिक्कत यहां पे आने वाली है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड सर्किट में क्या क्या पढ़ ले भाई, वहां पे तो आपका डायोड भी है, रेक्टिफायर भी है, बीजेटी भी है, एफईटी भी है, मॉस्फेट भी है, सब कुछ है। कितना पढ़ ले यार, और कितना तक पढ़ें। एम्पलीफायर भी है, ऑसिलेटर भी है, मतलब प्रवर्धक, और आपका जो क्या कहते हैं दोलित्र आपका, कैसे कवर किया जाए उसको, तो सब प्लान किया हुआ है, don't worry, सब प्लान किया हुआ है, बहुत अच्छे से प्लान किया हुआ है। पढ़ाना उसके लिए आप कितना पढ़ना है, कितना छोड़ना है। बिल्कुल बिल्कुल मॉडल साहब, बिल्कुल कर, क्योंकि भाई देखो मुझे पता है कि क्या पढ़ना है आपको, क्या नहीं पढ़ना है, मुझे सब पता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। भाई देखो मैथ में आप सेट नहीं पढ़ते क्योंकि सेट कभी आता नहीं है, वो मैं कराऊंगा आपको सेट, वो भी इसी संडे कराऊंगा मैं, इसी संडे जो आपका आने वाला है मैं इसी में कराऊंगा आपको, ये भी नहीं बहुत दूर ले जा रहा हूं मैं आपको। मंडे टू फ्राइडे चलेगा ये पूरा पार्ट, और सैटरडे संडे चलेगा कंप्यूटर और मैथ, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। फिर आगे बात करते हैं तो आपका क्या है, माइक्रो कंट्रोलर, माइक्रो प्रोसेसर, कितना पढ़ ले भाई। तो समस्या किसमें आने वाली है मैं बता दूं आपको क्लियर फिर से एक बार। समस्या आने वाली है इसमें, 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 ये जो आपका है और ये जो आपका है, इतना। बाकी इसके बाद दिक्कत नहीं है फिर, क्योंकि फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट में उन्होंने साफ साफ नाम दे दिया है, measuring system, principles, range extension method, cathode ray oscilloscope, LCD, LED panel और ट्रांसड्यूसर, जो कि पूरा आरआरबी का सिलेबस उठा कर दे दिया। तो यहां दिक्कत नहीं है, दिक्कत इनमें आने वाली है।
तो इसलिए हम इस पूरे टॉपिक को डिटेल्ड में, मैंने क्या बोला आपको, ऊपर दिक्कत नहीं है, जो भी नाम लिखा हुआ है उस नाम को आप सीधे खुद से पढ़ सकते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट जो यूट्यूब पे भी देखने वाले हैं उन लोग का ये डिमांड रहा होगा, ग्रेट, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो इसलिए हमको क्या करना है, बहुत स्मार्टली वर्क करना है, चीजों को बहुत परफेक्टली पढ़ना है। जितना कराऊंगा उतना पढ़िए आप, उससे ज्यादा मत पढ़िएगा, कोई मतलब नहीं बनेगा, ठीक है। टाइम अपने पास भरपूर है, पांच से छह महीने सात महीने भरपूर है, और जम के करेंगे तो बहुत अच्छे से होगा। अगर आपने बहुत दिन से नहीं पढ़ाई की है, दस साल से नहीं पढ़ा है आपने, पांच साल से नहीं पढ़ा आपने, कोई दिक्कत नहीं है, हम आपको एकदम बेसिक से एडवांस ले चलेंगे। और जिन्होंने पहले बहुत पढ़ रखा है पहले से सब कुछ, तो आप लोग क्या करिए, आप लोग क्या करना, क्लास जब ओवर हो जाएगी तो पीडीएफ निकालना, पीडीएफ में इंपॉर्टेंट चीज देख लेना। अगर आपने पढ़ा हुआ सब कुछ है तो आपका रिकॉल हो जाएगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो उसको आप नोट कर लेना, तो सबका फायदा हो जाएगा इससे। जो जॉब कर रहे हैं, याद रखिए, आप पूरे वीक का बनाइए शेड्यूल की, एक वीक का, जैसे कि मंडे टू फ्राइडे क्लास हुई तो आपको ये टारगेट रखना है कि मुझे एनी how शनिवार रविवार तक पूरी वीडियोस देखनी है। अगर आपने पहले से तैयारी की हुई है तो पीडीएफ देख लो, अगर नहीं की हुई है तो वीडियो देख के साथ ही साथ आप पीडीएफ देख लो लगे हाथ, ठीक है मेरे दोस्त, बात सुना नहीं दोस्त? तो ये पूरा सेटअप आपका है दोस्त मेरे। अभी यहाँ पे जो देख रहे हैं ना आप, ये ट्रांसड्यूसर, ये तो पूरा वो इसमें भी कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर, इंडक्टिव ट्रांसड्यूसर, बहुत कुछ है इसमें। मैं आपको डरा नहीं रहा हूं, ये बिल्कुल नहीं कि मैं आपको डरा रहा हूं, लेकिन इतनी मेहनत लगती है इसके पीछे मेरे दोस्त, मतलब ये मजाक नहीं चल रहा है, पहले बताऊं मैं आपको, बिल्कुल भी मजाक नहीं चल रहा है, क्योंकि मैं किसी भी एग्जाम को मजाक में नहीं लेता हूं। बहुत सारी वैकेंसी आ रही है, ये समझ लो आप। इलेक्ट्रॉनिक्स की खासकर अभी इसरो आई थी, फिर उसके बाद अभी आपका एमपीपीजीसीएल की लगातार मेरे पास कॉल मैसेज आ रहा है कि सर प्लीज एक बैच लॉन्च कर दीजिए। मैं बैच वही उठाता हूं जिसको मुझे पता है कि मैं खत्म कर सकूंगा, और मुझे ये पता था डेफिनेटली कि आरआरबी टेक्नीशियन आने वाला है, एएलपी आने वाला है, जेई आने वाला है, और इसके आते ही मुझे टाइम बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो इसलिए मैं किसी को फॉल्स एक होप नहीं देता, एक आशा नहीं देता कि हाँ मैंने बोल दिया कि हाँ मैं करा दूंगा, कर दूंगा, जो भी है क्लियर है। यहां मैं आपको बिल्कुल नहीं बोलूंगा कि आपको यहां पढ़ना है, वहां पढ़ना है, इधर पढ़ना है, उधर पढ़ना है। एएलपी का अलग क्लास चल रहा है, जेई का अलग क्लास चल रहा है, टेक्नीशियन का अलग क्लास चल रहा है। इसमें बिल्कुल भी हौच पौच नहीं करना है, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलती मेरे दोस्त, ये आपने देखा हुआ है। तो इसको आप बिल्कुल भी हल्के मत लेना यार, बिल्कुल भी मत लेना। मैं फिर से बोल रहा हूं कि आपको यूट्यूब पे भी आपकी क्लासेस होंगी, मैं नहीं बोल रहा हूं कि नहीं होंगी, लेकिन वो तब होंगी जब आपका, क्योंकि टाइम नहीं मिल रहा है यार दोस्त, टाइम बिल्कुल नहीं मेरे पास अभी। तीन क्लास चल रही है बैक टू बैक, उसके बाद एक क्लास मुझे और बढ़ानी है ताकि सिलेबस जल्दी से हो पाए, और उसमें कंटेंट बनाना पड़ता है। कंटेंट में आप क्या सोचते हैं चार घंटे क्या ऐसे ही हो जाता है क्या? उसमें आपको पीछे बैकएंड पे बहुत कुछ करना होता है, और कई लोग ऐसा कर रहे होंगे, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप लोगों को नहीं पता है, आप लोगों को पता है। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि इसको हल्के मत लीजिएगा। सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो मैंने जैसे आपको बताया है वैसे आप पढ़ेंगे तो आपका डेफिनेटली हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि अगर आप बैच नहीं लोगे तो आपका सेशन नहीं होगा, आपका डेफिनेटली सेशन होगा, लेकिन आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी डेली बेसिस पे।
क्या बात समझ पा रहे हैं, नहीं समझ पा रहे मेरी? ठीक है, तो ये पूरी कहानी आपकी है। तो ये तरीका है आपका। तो हमारा फोकस रहेगा पहले यहां पर, इस पे हमको फोकस करना है और और खासकर फोकस इस पे करना है इस वाले पार्ट पर, क्योंकि ये बड़ा खतरनाक प्लॉट है। बाकी ये प्लॉट तो आसान है, ये प्लॉट तो आपका हार्डली मान चलो आपका ये जो टॉपिक देख रहे हैं ना आप, इलेक्ट्रिक चार्ज, फील्ड इंटेंसिटी, ये सब एक एक दिन टॉपिक है, यानी कि ये पूरा मिलाकर यहां से लेके यहां तक मैं एक बार में निपटा दूंगा पूरा, एक घंटे में निपट जाएगा ये पूरा। दिक्कत उसकी है ही नहीं, दिक्कत यहां पे है थोड़ी सी कि इसको कैसे मैनेज किया जाए कि आपका कोई दिक्कत आपको ना हो और आप बहुत अच्छे से कर पाए। Thank you so much साहब, thank you so much. ठीक है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए अपने साइड से। अभी आप क्या करना है आपको मैं बता दूं आपको, क्लास आपकी चलेगी 9 से 10, एक घंटे चलेगी क्लास आपकी डेली। ठीक है, जो आपके टाइम बच रहा है उसमें मैंने आपको काम दे भी दिया है। क्या काम दिया है मैंने आपको? आप जीके पढ़ते रहिए, रीजनिंग पढ़ते रहिए अच्छे से, और जो मैथ में मैंने बताया आपको कि मैथ में ये टॉपिक आप कर सकते हैं, खुद से कर सकते हैं, और ये भी कर सकते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं कराऊंगा, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं नहीं कराऊंगा, लेकिन आपको सिलेक्शन लेना है मेरे दोस्त, तो इसलिए आपको भी अपनी तरफ से एफर्ट लगाना है। नहीं तो फिर क्या होगा ना कि बाद में फिर आप भी थोड़ा सा हड़बड़ा जाओगे। तो अभी टाइम है, आप साथ में पूरा सेट बनाइए। आरआरबी जेई वो तो बाद में आएगा ही आएगा, और आपका एएलपी तो वो तो है ही है आपका। एएलपी पहले आपका स्टेज वन होगा, फिर स्टेज टू होगा आपका। ये बड़ा अच्छा अपॉर्चुनिटी है, इसको आप बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। एएलपी तो है ही साथ में आपका, एएलपी के बहुत सारे टॉपिक आप खुद ही कवर कर लेंगे यहाँ पर आपका, जैसे कि रीजनिंग हो गया और आपका जीके जीएस हो गया, तो आपको तो कोई टेंशन लेना ही नहीं मेरे दोस्त, आपका तो सब फिक्स है, एकदम मस्त तरीके से हो गया है। ठीक है, बहुत बढ़िया हो गया चीजें। ठीक है, और कई सारे स्टूडेंट मैं बताऊं लिटरली तो चार पांच साल से मुझे फॉलो कर रहे हैं अठारह के बाद से, उनके आंखों में आंसू आ गए भाई साहब। क्यों? क्योंकि वैकेंसीज देखकर, क्योंकि उन्होंने होप छोड़ दी थी। एक तो वो ओवरेज हो रहे थे, तीस साल बत्तीस साल एज उनकी हो गई थी, तो उन्होंने होप छोड़ दी थी कि यार अब तो शायद सर मुश्किल नहीं आएगा। मैंने कहा नहीं, होप मत छोड़ो, भगवान देख रहा है, चीजें जो होंगी अच्छी होंगी, आप टेंशन मत लो। और फाइनली देखो उन्होंने कॉल किया, सर आपने जो कहा था वही चीज हुई है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो मैं कहता हूँ वही होता है, लेकिन मेरा ये वादा रहता है कि जो मैं आपको होप दिखाऊंगा तो जरूरी है कि सही दिखाऊं मैं आपको। ओके, और जॉब अभी नहीं छोड़नी किसी को भी, जॉब मत छोड़ के पढ़ना भाई, ठीक है, जॉब करते रहना। मैं बताऊंगा कब आपको छोड़ना है, कैसे करना है। छोड़ना मतलब कि लीव लेना है, छोड़ना नहीं है जॉब, चाहे आप गवर्नमेंट जॉब में हो चाहे प्राइवेट जॉब में हो, और आप जॉब के साथ कर सकते हैं, मैंने देखा है। ठीक है, तो इसलिए प्लीज आप लोग अपने हिसाब से मैनेज करिएगा और आराम से क्लासेस चलती रहेंगी स्मूथली, और सिलेबस को मेंटेन रखिए। थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ेगा, आप एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के ऑयली खाना कम खाइए, अपने बॉडी को मेंटेन रखिए, चने खाइए, जितना हो सके आप प्रोटीन लीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपकी मान लीजिए घर में दिक्कत है तो आप मतलब घर वालों बोल रहे हैं कि प्रोटीन ले आओ सर, सर ने बोला प्रोटीन खाने के लिए, नहीं, घर के शुद्ध खाना खाओ आप, यानी कि तेल अवॉइड करो। तेल आपको लेथार्जिक कर देगा, लेथार्जिक समझते हैं, सुस्ती ला जाती है, चावल खाने से नशा आ जाता है, तो इसलिए इन चीजों को अवॉइड करिए आप। और दिन में सोना बंद करिए आप लोग दोपहर में, क्योंकि दोपहर में एग्जाम का होगा, सुबह या शाम के बीच में होगा। दोपहर में अगर सोना शुरू कर दिया आपने तो कहीं ना कहीं आप दिक्कत हो जाएगी।
ओके, तो इसलिए ये चीजें आप ध्यान रखिए और मैं टाइम टाइम पे आपको क्लास में अपडेट करता रहूंगा कि कैसे आपको अपनी पढ़ाई को फोकस करना है और कैसे आपको मेंटेन रखना है। ये जो एक घंटा क्लास आपका होगा वो पूरा फोकस कंटेंट होगा, फर्जी बातें कुछ नहीं उसमें होंगी। उसके बाद जैसे कि क्लास हो जाएगी ओवर, मैं आपको बोल दूंगा कि हाँ क्लास ओवर हो गई है, जिसके जो डाउट रहेंगे आप आराम से पूछिएगा, और जिसका भाई ऑब्वियस बात है सबको फायदा होगा इससे। आराम से आपने क्लास की, जब आपका क्लास ओवर हो गया फिर मैंने बोला कि भाई क्लास ओवर हो गई है, जिसके डाउट है वो आके पूछे, जिसके नहीं है तो आराम से वो जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, अपना पढ़ाई करिए आप, कोई दिक्कत है उससे यहाँ तक? अब आप बताइए किसी को डाउट बताओ आप लोग। आपका फाइनली मैंने सब बता दिया आपको, हर एक चीज मैंने बता दिया आपको भाई क्लास कैसे होने वाला है, टाइम क्या होने वाला है, मंडे टू फ्राइडे क्या होने वाला है, सैटरडे संडे क्या होने वाला है, पीडीएफ कैसे आपको डाउनलोड करनी है, कैसे आपको प्रिंट आउट निकालना है, ये सिलेबस कैसे होने वाला है, टेलीग्राम क्या होने वाला है, मैंने आपको सब बता दिया, ईच एंड एवरीथिंग। इसके बाद कुछ डाउट है आपको बताइए आप लोग, क्योंकि इसके बाद मुझे आपको बताना है, कई लोग कंफ्यूज हैं कोर्स को लेकर, तो ये बड़ी सिस्टम हो जाती है यार, ठीक है, क्योंकि देखिए क्या है ना, कहीं ना कहीं आपकी गलती भी नहीं है, क्योंकि आप पहली बार मान लीजिए बहुत लोग ये वीडियो देख पा रहे हैं, कोई नहीं देख पा रहा है, तो आपकी जो मजबूरी है, मैं मैंने फील किया ये चीज यार, दो साल से मैं आपसे बात कर रहा हूं, कॉन्टेक्ट हो रहा है, तो ये मैंने चीज रियलाइज की है। बताएं भाई, कोई डाउट है किसी को, कुछ पूछना है आपको? अच्छा एक और चीज है, मान लीजिए आप ऐप में क्लास ज्वाइन करते हैं तो इनकेस अगर स्टार्टिंग क्लास ज्वाइन नहीं होता है तो आप ऐप को क्लोज करिए, फिर उसके बाद आपका आराम से जो भी है आराम से आप उसको फिर से ऑन करेंगे तो आपका क्लास दिख जाएगा पूरा अच्छे से। चलिए ठीक है, हाँ तो I think अभी डाउट किसी के नहीं है, अगर डाउट रहेगा तो व्हाट्सएप मैंने नंबर दिया हुआ है, तो मैंने आपको पूरा बता दिया है कैसा पूरा सिस्टम है। अब बात होने वाली है कोर्स कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, तो जिसको भी जाना है जा सकते हैं कि आपने कोर्स ऑलरेडी ज्वाइन कर लिया है। ये यूट्यूब फैमिली के लिए है क्योंकि वो लोग काफी परेशान हैरान हैं। और मैं फिर से बोल रहा हूं, समय की वैल्यू है, टाइम कोई नहीं खरीद सकता मेरे दोस्त। आपने देखा है रेट जब होता है ना, rate of change of velocity, rate of change of current, वहां रेट क्यों बोलते हैं और रेट में समय क्यों आता है हमेशा, चाहे कोई भी हो। अभी अंबानी जी के बेटी शादी हुई ना, वन थाउजेंड करोड़ रुपए खर्च हुए हैं उसमें, लेकिन क्या वो लोग क्या एक माइक्रो सेकंड खरीद सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं, किसी के दम नहीं है। तो इसलिए समय सबसे बड़ा बलवान होता है और उसको आप बिल्कुल भी हल्के मत लीजिए, क्योंकि ये समय निकल गया यहां से तो फिर सब रह जाएगा ऐसे ही, सब ऐसे ही रह जाएगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, चार सौ पांच सौ में दिक्कत मुझे बिल्कुल नहीं होगी, मैं कर दूंगा, लेकिन वही होगा ना कि आप भी रिलैक्स हो जाओगे, यार चार सौ का तो कोर्स है, क्या दिक्कत है, ठीक है। और मैंने ऑलरेडी आपका काम कर दिया है, टू फोर नाइन नाइन से आपका वन ट्रिपल नाइन कर दिया है, ठीक है। आते हैं वापस यहाँ फटाफट। तो करना क्या आपको है, आपको ये ऐप डाउनलोड करना है, आपको यहाँ पर क्या करना है, रजिस्टर करना है, अपना नाम नंबर डाल के जो भी है। उसके बाद आप यहाँ पे आएंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा।
ये आपका पेड कोर्स है। जब पेड कोर्स में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्लासेस दिखेंगी, लेकिन जैसे ही आप ज्वाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आएगा this option is not available, तो आप टेंशन में आ जाएंगे कि अरे यार यहाँ तो ऑप्शन अवेलेबल है ही नहीं, तो मैं कोर्स कैसे लूं। तो एक तरीका तो ये है कि आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ मैंने आपको बता रखा है कि कैसे आपको पेमेंट करना है, कैसे आपको कोर्स ज्वाइन करना है, आप वो देख लीजिएगा। अगर नहीं देखना है तो आप यहाँ पे आ जाइए वापस, और पीडीएफ जो आपका दिया हुआ है यहाँ पे क्लिक करेंगे आप, तो पीडीएफ में जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा payment link for the paid course, और जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपको ऐसे कोर्सेज दिख जाएंगे। यहाँ पे पहला जो कोर्स रहेगा वो है कॉम्बो आपका टेक्नीशियन ग्रेड वन, जेई और एएलपी। मान लो किसी ने कोर्स लिया हुआ है, अगर आपको अपग्रेड कराना है आप मुझे मैसेज करो। कई लोग कंफ्यूज है इसमें कि सर मुझे क्या फिर से इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा? बिल्कुल नहीं यार, आपने कोर्स अगर लिया है, मैंने ये टेक्निकल टीम से बात कर ली है, उनसे मैंने रिक्वेस्ट भी की है कि सर स्टूडेंट्स हैं बेचारे, आपने जो अमाउंट पे किया है उसको आप माइनस करो, जो भी है आप मुझे Whatsapp करो, तो मैं आपको ये चेंज करवा दूंगा कोर्स। किसी ने अगर ले लिया है भाई तो यहाँ पे कॉम्बो पहले टेक्नीशियन जेई और एएलपी का थ्री ट्रिपल नाइन का है। दूसरा कॉम्बो क्या आपका है टेक्नीशियन ग्रेड वन और जेई का है थ्री फोर डबल नाइन का है। अगर आपने सिर्फ जेई लिया है, आपको टेक्नीशियन में जाना है, जो भी डिफरेंस अमाउंट है, आप, मैंने क्या बोला आपको, आप मुझसे कॉन्टेक्ट करिए, मैं आपको करा दूंगा। फिर आपका जो है कॉम्बो क्या है एएलपी प्लस जेई का है, और कॉम्बो किसका है आपका टेक्नीशियन का और एएलपी का भी अवेलेबल करा दिया मैंने आपको। तो ये कॉम्बो है, जो भी सिर्फ और सिर्फ टेक्नीशियन की तैयारी करने वाला है तो आपको ये पेज नहीं देखना है बिल्कुल भी, ये आपके लिए नहीं है। आपके लिए कहां पे है, ये रहा सात नंबर पे लिखा हुआ है RRB technician grade one only one triple nine rupees only, एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का बस आपका टेक्नीशियन का है। अब होता क्या है कि अगर मैं जेई अलग देता, एएलपी अलग देता, टेक्नीशियन अलग देता, तो आपका सात आठ हजार रुपए यहीं पे खर्चा हो जाता। तो इसलिए मैंने कॉम्बो करा दिया है आपको, ताकि आपको कोई भी ज्यादा बर्डन ना पड़े। ठीक है मेरे दोस्त, बाकी ये आपका अलग से भी अवेलेबल है, अलग से भी कोर्स अवेलेबल हैं, आप आराम से पीडीएफ को देखिए और समझिए परखिए। कहीं भी आपको डाउट आता है तो आपको नंबर है, नंबर आपका दिया हुआ है eight four double one nine two six nine eight six, आप मुझसे संपर्क करिए, जो भी हो सकता है मैं आपको पूरा सुटेबिलिटी आपको रिप्लाई करूंगा जैसा भी रहेगा, ठीक है। और आपको यहाँ भी नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहां से आप पेमेंट करिएगा, और पेमेंट करने के बाद क्या होता है आपका कि आपका जो कोर्स है वो कहाँ आएगा, आपके परचेज में आ जाएगा। कहाँ जाएगा दोस्त आपका, परचेज में आ जाएगा। सीबीटी वन नहीं होगा सुरभि, इसमें आपका सीबीटी वन नहीं होगा, don't worry, इसमें सिर्फ आपका सीबीटी होगा, ओनली सीबीटी है, no CBT one CBT two, CBT सीधे सिलेक्शन। एसएससी के बारे में यार देवजीत भाई देखो अब कुछ कह सकते नहीं है अभी फिलहाल तो, क्योंकि जो बोला गया था उन्होंने, तो आप वेट कर लीजिए, आप मई जून तक का वेट कर लीजिए, ठीक है, मई जून तक वेट कर लो, का है कुछ ना कुछ आपको अपडेट मिल जाएगी इसके रिगार्डिंग, ठीक है।
हाँ आशु भाई, ये भी सही कहा आपने, ये भी सही कहा कि बहुत सारे मेरे स्टूडेंट जो ऑलरेडी जेई और एएलपी में जॉब कर रहे हैं उन्होंने मुझे बताया हुआ है, लेकिन हो सकता है कि उम्मीद है कि ये जो इन्होंने ग्रेड वन निकाल दिया ना, थोड़ा सा इसमें एक दिक्कत ही हो गई है, इस वजह से पॉसिबिलिटी है। बाकी आप टेंशन मत लो, जो भी रहेगा जैसा भी रहेगा मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो यहां से आपको पेमेंट करना है और कोई भी दिक्कत होती है नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे संपर्क करिए। और अगर आपको अपनी जो एलिजिबिलिटी है उसके लिए कोई डाउट आपको आता है तो आपको मैंने नंबर दे दिया है ये वाला, ये आपका आरआरबी का हेल्पलाइन नंबर है, यहाँ पे संपर्क करिए आप आपकी एलिजिबिलिटी को लेकर। क्योंकि देखिए मजा तभी आता है पढ़ने का जब आपको एकदम कॉन्फिडेंस रहता है कि हाँ मैं एलिजिबल हूं, और मजा तभी आता है बाय गॉड, क्योंकि हम भी जब थे तो हम भी, भी यही सोचते थे। तो इसलिए यहां पे कॉल करेंगे तो यहां से आपको क्लैरिटी मिलेगी, कहीं कुछ आप भ्रमित मत होइए, बिल्कुल भी बरगलाइए मत, कहीं पे भी परेशान मत होइए आप, ठीक है। आप यहां कॉल करिए, ये जो बताएंगे वही बात होगी, मैं अगर बोल भी दूंगा तो कोई मतलब नहीं बनेगा, ठीक है। तो आइए बात करते हैं लास्ट में आपका। और कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या आती है, मैं फिर से बोल रहा हूं कि आपका समय जो है बहुत कीमती है, उसको ऐसे ही व्यर्थ मत जाने देना। और आप सभी से उम्मीद यही करता हूं कि इस वीडियो को जितना हो सके आप मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। कोई बात नहीं मंडल साहब, कोई दिक्कत नहीं, आप टेंशन मत लो, मैं पूरा मेरा बाइलिंगुअल रहेगा, कंटेंट आपका इंग्लिश में रहेगा, हिंदी में आपका वो मैं बस उसको ट्रांसलेट करूंगा, निश्चिंत रहो आप, सब कुछ परफेक्ट रहेगा। ओके, don't worry, आएंगे। चलिए, बाकी आप लोग लाइक से सब्सक्राइब करते ही करते हैं, आपका जो प्यार है मुझे मिल रहा है। और मैं जो भी हो सकता है, मैं फिर से बोल रहा हूं यार कि जो मुझे जानते हैं वो जानते हैं मेरे को, जो है क्लियर कट है, उसमें कोई दो राय नहीं है। और फिर से मैं बोल रहा हूं कि ऐसे मौके बाबा नहीं मिलते हैं, तो इन मौकों को बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। और उम्मीद करता हूं कि जो मैंने आपको बताया है इस क्लास में, आपके सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे, हर एक चीज को लेके, क्लास को लेके, सिलेबस को लेके, और आपका जो टॉपिक्स है उनको लेकर, और आपका जो एलिजिबिलिटी है उनको लेकर, हर एक तरीके से मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। ओरिएंटेशन क्लास में आपका यही सब बातें होती हैं, और आपका ऐप जो है कैसे आपको चलाना है आपने ये भी सीख लिया, ठीक है। भाई कोई भी दिक्कत है, कोई भी समस्या है, नंबर दिया हुआ है, आप जब मन चाहे आप मुझे मैसेज करिए, जब भी मुझे समय मिलेगा मैं कॉल करूंगा, क्योंकि अभी मेरी क्लास चल रही है लगातार, एक तो ग्यारह से चल रही है बारह, साढ़े बारह तक, फिर दो से चल रहा है आपका तीन, साढ़े तीन बजे चल रहा है, फिर आपका चार बजे से कुछ क्लासेस आपकी ऑफलाइन है वो देखनी होती है पाँच छह बजे तक, फिर उसके बाद आपका आठ नौ तक चलेगा आपका ये जो आप देख रहे हैं। तो लगातार क्लासेस होती हैं, तो उसी बीच में आपको मैं रिप्लाई भी करता रहता हूँ ताकि आप लोग हताश और निराश ना हो। तो उम्मीद आपसे यही करूंगा कि आपके जो क्वेश्चन होंगे वो जेन्युइन होंगे और जिसको देखने में मजा आएगा मुझे भी कि हाँ आपने अच्छे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। आंसू भाई थैंक यू सो मच, चलिए ग्रेट, बहुत बढ़िया, ठीक है, thank you so much all of you. And कोई भी दिक्कत है, कोई भी समस्या है, मैं हूं, आपको मेंटली कोई भी टेंशन नहीं होने दूंगा, ये गारंटी मेरी है। जैसा भी रहेगा, जो भी रहेगा, आपको हर एक तरीके से पूरी प्रॉपर तरीके से आपको गाइड किया जाएगा, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, थैंक यू सो मच. और कल जो क्लास आपकी होगी, आपको क्लास दिख जाएगी कौन सी होने वाली है। और मैंने क्या बोला, पहले स्टार्ट करेंगे हम लोग बेसिक साइंस इंजीनियरिंग आपका, ठीक है, और वो चलेगा मंडे टू फ्राइडे नाइन पीएम पे। सैटरडे संडे में करेंगे हम लोग मैथ, जिसमें सेट वगैरह हो जाए वो करेंगे अपन, ठीक है, सब आपको बताया जाएगा जो भी रहेगा। चलो जय हिंद, जय भारत, यानी कि अपना हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। Bye bye.